Hi guys, welcome to my channel once again. So friends, आप सभी को पता होगा कि इन्फिनिक्स कंपनी ने मार्केट में अपने नए स्मार्टफोन Infinix Zero 30 5G को लॉन्च कर दिया है, जो कि कंपनी का एक बढ़िया और अच्छा स्मार्टफोन है। मार्केट में दोस्तों इस स्मार्टफोन की टक्कर OnePlus Nord 3 smartphone से होने वाली है, क्योंकि दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको फीचर्स तो लगभग सिमिलर से ही मिलते हैं, लेकिन दोस्तों इनके प्राइस के अंदर आपको काफी डिफरेंस मिलता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन दोनों ही स्मार्टफोन को कंपेयर करके बताएंगे कि आपके लिए इनमें से कौन सा स्मार्टफोन बढ़िया रहेगा, किस स्मार्टफोन के अंदर आपको ज्यादा बढ़िया फीचर्स मिलेंगे और आपको इनमें से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए। तो दोस्तों बने रहिए आप इस वीडियो में एंड तक, और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे इन दोनों ही स्मार्टफोन के लुक और इनके डिजाइन के साथ। तो दोस्तों अगर बात की जाए OnePlus Nord 3 smartphone के बारे में, तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि इस स्मार्टफोन के बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिल जाते हैं और इस स्मार्टफोन के अंदर आपको सेंटर पंच होल कटआउट वाली फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलती है और इस स्मार्टफोन के बैक साइड में आपको ड्यूअल एलईडी फ्लैश लाइट देखने को मिल जाती है। जबकि दोस्तों बात की जाए Infinix Zero 30 5G smartphone के बारे में, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के बैक साइड में भी आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिलते हैं, लेकिन दोस्तों इस स्मार्टफोन की कैमरा का डिजाइन अलग है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको थर्ड कैमरा साइड में देखने को मिलता है जो कि छोटे लेंस में आता है। इसके साथ ही अगर इसके फ्रंट पैनल के बारे में बात, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने सेंटर पंच होल कटआउट वाली कर्व डिस्प्ले प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों फ्रंट पैनल के मामले में मुझे Infinix Zero 30 5G smartphone ज्यादा बढ़िया लगा। इसके अंदर आपको कर्व AMOLED पैनल देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों अगर इन दोनों ही स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको काफी सारे फीचर्स के अंदर कुछ कुछ ही डिफरेंस मिलता है। जैसे दोस्तों अगर इनके कैमरा सेंसर के बारे में बात करें तो दोस्तों OnePlus Nord 3 smartphone के अंदर आपको कंपनी ने इसके बैक साइड में आपको 50 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का rear camera और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा दिया है। जबकि दोस्तों Infinix Zero 30 5G smartphone के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के बैक साइड में आपको 108 मेगापिक्सल, 13 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का rear camera और 50 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा मिल जाता है। तो दोस्तों अगर इन दोनों ही स्मार्टफोन के कैमरा के डिफरेंस के बारे में बात करें तो दोस्तों rear camera के मामले में OnePlus Nord 3 smartphone बढ़िया होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको सोनी का 50 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर देखने को मिलता है, जिससे दोस्तों आप इस स्मार्टफोन से जबरदस्त पिक्चर्स को कैप्चर कर सकते हैं। इसके अंदर आपको काफी बढ़िया और अच्छी हाई क्वालिटी की पिक्चर्स को कैप्चर करने का एक्सपीरियंस मिलने वाला है। जबकि दोस्तों फ्रंट कैमरा के मामले में Infinix Zero 30 5G smartphone बढ़िया है। इसके अंदर आपको 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, जिससे आप 4K video को भी शूट कर सकते हैं। तो दोस्तों भले ही बैक कैमरा के मामले में Infinix Zero 30 smartphone के अंदर आपको बड़े कैमरा सेंसर मिलते हैं, लेकिन दोस्तों इसकी pictures quality OnePlus Nord 3 smartphone से ज्यादा अच्छी नहीं हो सकती। चलिए दोस्तों बात करते हैं इन दोनों ही स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। दोस्तों अगर बात की जाए OnePlus Nord 3 smartphone के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 6.74 इंच की full HD AMOLED display provide कराई है, जो कि 120Hz refresh rate के सपोर्ट के साथ आती है और इसके अंदर आपको 1450 nits peak brightness का सपोर्ट देखने को मिलता है। जबकि दोस्तों Infinix Zero 30 5G smartphone के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 6.78 इंच की full HD curve AMOLED display provide कराई है, जो कि 144 हर्ट्ज refresh rate के सपोर्ट के साथ आती है और इसके अंदर आपको 950 nits peak brightness का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन की डिस्प्ले के साइज के अंदर आपको इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं मिलता, लेकिन दोस्तों Infinix Zero 30 5G smartphone के अंदर आपको एक तो कर्व AMOLED पैनल मिलता है, दूसरा इस स्मार्टफोन के अंदर आपको 144 हर्ट्ज refresh rate का सपोर्ट मिलता है, जिससे दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको गेमिंग के दौरान काफी बढ़िया डिस्प्ले एक्सपीरियंस देने वाला है। और दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको In-display fingerprint scanner भी मिल जाता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इन दोनों ही स्मार्टफोन के वेरिएंट के बारे में। तो दोस्तों OnePlus Nord 3 smartphone को कंपनी ने मार्केट में आठ जीबी और सोलह जीबी रैम के वेरिएंट में उतारा है, जिसके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी और दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलता है। जबकि दोस्तों Infinix Zero 30 5G smartphone आपको मार्केट में आठ जीबी और बारह जीबी रैम के साथ देखने को मिल जाता है, जिसके साथ आपको दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलता है। तो दोस्तों मार्केट में दोनों ही स्मार्टफोन आपको दो दो वेरिएंट में देखने को मिलते हैं, लेकिन दोस्तों OnePlus Nord 3 smartphone आपको सोलह जीबी रैम का पावरफुल वेरिएंट मिल जाता है। अगर दोस्तों बात की जाए इन दोनों ही स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में, तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन आपको मीडियाटेक का चिपसेट देखने को मिलता है। अगर दोस्तों OnePlus Nord 3 smartphone के प्रोसेसर के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन आपको MediaTek dimensity 9000 का चिपसेट दिया है और यह स्मार्टफोन Android 13 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करता है। जबकि दोस्तों Infinix Zero 30 5G smartphone आपको कंपनी ने MediaTek dimensity 8020 का चिपसेट दिया है और यह स्मार्टफोन भी Android 13 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करता है। तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के प्रोसेसर के डिफरेंस के बारे में बात करें तो दोस्तों प्रोसेसर के मामले में भी OnePlus Nord 3 smartphone बढ़िया है। इसके अंदर आपको MediaTek का एक बढ़िया और अच्छा पावरफुल फ्लैगशिप चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करता है। यह चिपसेट आपको बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है। हालांकि दोस्तों MediaTek dimensity 8020 भी एक बढ़िया चिपसेट है, जो कि आपको काफी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इन दोनों ही स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। तो दोस्तों OnePlus Nord 3 smartphone अंदर आपको कंपनी ने 80 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली 5000 mAh की बैटरी प्रोवाइड कराई है, जबकि दोस्तों Infinix Zero 30 smartphone अंदर आपको अड़सठ वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली 5000 mAh की पावरफुल बैटरी मिल जाती है। तो दोस्तों बैटरी के मामले में दोनों ही स्मार्टफोन सिमिलर हैं। दोनों ही स्मार्टफोन अंदर आपको 5000 mAh की पावरफुल बैटरी मिलती है, जिससे दोस्तों ये दोनों ही स्मार्टफोन आपको लॉन्ग पावर बैकअप देने वाले हैं। लेकिन दोस्तों फास्ट चार्जर के मामले में OnePlus Nord 3 smartphone ज्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के फीचर्स के अंदर आपको कुछ कुछ डिफरेंस मिलता है, लेकिन दोस्तों फीचर्स के मामले में OnePlus Nord 3 smartphone ज्यादा बढ़िया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन दोस्तों इस स्मार्टफोन का प्राइस भी कंपनी ने काफी हाई रखा है, क्योंकि दोस्तों इसका आठ जीबी रैम वाला वेरिएंट आपको लगभग चौंतीस हजार रुपये में मिलता है, जबकि दोस्तों Infinix Zero 30 5G smartphone का शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग चौबीस से पच्चीस हजार रुपए के आसपास देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आपको इनमें से कौन सा स्मार्टफोन पसंद आया और आप इनमें से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना पसंद करेंगे, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।